चलिए सर, कैसे हैं? आज की ये क्लास होने वाली है किसके ऊपर सर? ये क्लास होने वाला है सेक्शन 8। बड़े टाइम से सुन रहे थे सेक्शन 8। तो पहली बात सर, ये कौन सी कंपनी होती है? कंपनी ही इनका रख दिया गया है सेक्शन 8 कंपनी। इसका नाम ही होता है section 8 company. Section 8 company पुराने वाले लॉ के अंदर सेक्शन 25 कंपनी हुआ करता था, 25। आप पुराने से तो मतलब नहीं, section 8। Section 8 company basically मैं बोलूं तो ऐसी कंपनी, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसका काम लोगों की भलाई करनी है, उसको बोलते हैं सेक्शन 8 कंपनी। तो आप बताइए, अगर किसी का काम लोगों की भलाई करनी है तो गवर्नमेंट उसके अंदर क्या करेगा? बड़े सारे बेनिफिट देगा कि आप लोगों की भलाई करते हो, टैक्स कम है। अच्छा, लोगों की भलाई कर रहे हो, तुम्हारे ऊपर हमारे जो रूल एंड रेगुलेशन है ये एक पॉइंट कम कर दिया। अच्छा, लोगों की भलाई कर रहे हो, तुमको हम सब्सिडरी दे रहे हैं। तो बड़ी सारी चीजें बेनिफिट मिलती है। तो हर ऑर्गेनाइजेशन चाहता है कि अपनी कंपनी को सेक्शन 8 में करवा ले, लेकिन सेक्शन 8 में करवाने से इतना आसान काम नहीं है, आपको बहुत सारे रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ेंगे। तो क्या होता है सर, वेयर आ आपका satisfy to the central government. पहला आपके पास चैलेंज है कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को सेटिस्फाइड मतलब आपको बताना पड़ेगा भाई हमारा सही में कार, काम है, हमने पहले पिछले साल 100 बच्चों को पढ़ाया, उससे पिछले साल 500 बच्चों को पढ़ाया, फ्री में पढ़ाया, पहले बताना पड़ेगा कि हम इस काम में इन्वॉल्व हैं। Is about form limited company, as limited company के तरीके से रहेगा। प्रमोटिंग, क्या क्या प्रमोट करेगा आपका? Promoting commerce, art, science, religion, charity, useful objective, जो ऑब्जेक्टिव गवर्नमेंट ने डिफाइन कर रखा है उसमें, तो इन सभी को कामकाज में लगेगा। इनका इंटेंड डिविडेंड कमाना नहीं होना चाहिए, लोगों की भलाई करना चाहिए। अगर ये सोचेंगे ना कि भाई कंपनी बना लेते हैं और फिर खूब सारा पैसा कमा के, भाई जब तुम लोगों से पैसे ही नहीं लोगे, कम रेट पे लोगे तो डिविडेंड नहीं होगा। अगर आपने डिविडेंड बांट दिया अपने शेयर होल्डर को तो फिर भाई दिक्कत होगी, आपकी कंपनी को बंद करने दिया जा सकता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट में भी लाइसेंस, इनको ना लाइसेंस मिलता है एक special licence, direct associated registered as company में भी limited liability without any addition, उसके रिवॉक भी कर सकती है, उसके लाइसेंस को छीन भी सकती है अगर आपने ये सारी चीजें रूल को तोड़ा तो। ठीक है सर, प्रोविजन क्या है? इट इज not necessary क्या आप लिमिटेड वर्ड या प्राइवेट लिमिटेड वर्ड कंपनी के आगे लगाए। पहला बेनिफिट आपको मिल गया सर, ये नहीं लगाना, फिर भी आप प्राइवेट लिमिटेड नहीं लगाते हुए भी प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी माने जाओगे। अगला, गवर्नमेंट आपका कभी भी लाइसेंस को छीन सकता है। इसमें कब छीनेगा? जब आपने कोई रूल तोड़ा होगा, कॉन्ट्राडिक्ट किया होगा, तो आपके इसको छीन लेगा। क्या प्रोविजन है सर? आपको कंपनी सेक्रेटरी रखने की कोई जरूरत नहीं है। हर एक लिमिटेड कंपनी के अंदर कंपनी सेक्रेटरी रखना जरूरी है, लेकिन अगर आप सेक्शन 8 कंपनी हो, लोगों को भलाई पहुँचाने तो बोला कि आपका खर्चा आएगा, क्योंकि मैं अपने पास एक कंपनी सेक्रेटरी रखूँगा, पचास हजार एक लाख महीना देना पड़ेगा, खर्चा आएगा। इसने कहा चलो तुम मत रखो, नॉट, ठीक है।
इसके बाद क्या कहता है, आपको नोटिस जो पहले 21 दिन पहले बताना पड़ता था, आप फटाफट से कर लो, 14 दिन पहले ही नोटिस दे दो। नोटिस किस चीज का सर? मीटिंग बुलानी है। मीटिंग बुलाने के लिए हम 14 दिन पहले भी बोल सकते हैं कि आ जाओ मीटिंग है इस दिन, और नॉर्मल कंपनी के अंदर तो 21 दिन का देना पड़ता है तब होता है, ठीक है ना। नोटिस लेंथ नोटिस पढ़ेंगे हम आगे। इसके बाद मिनिमम और maximum number of director not applicable. Oh my god, यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम नहीं, यानी डायरेक्टर ना हो तब भी चलेगा। जी हाँ, डायरेक्टर 25 भी रख सकते हैं। हाँ, अब कितने मैक्सिमम बताए थे? 15, जबकि कितने रख सकते हैं हम? 25 भी रख सकते हैं, ये भी बेनिफिट है। इसके बाद क्या कहता है, independent director are not applicable. दो तरीके के डायरेक्टर होते हैं, डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट मतलब एक जैसे होता है ना पोस्ट डायरेक्टर के, तो हाई लेवल की पोस्ट होती है, तो इसमें जरूरत नहीं है वैसे डायरेक्टर रखने की, क्योंकि तुम भलाई कर रहे हो, तुम्हें इतने सारे रूल एंड रेगुलेशन में थोड़ी ना बांधेंगे। कहता है hold at least two board meeting, यानी सर जो जो कंपनी बेनिफिट के लिए है उसे टू मीटिंग करनी पड़ेगी, वही 90 दिन वाला रूल एंड रेगुलेशन लगने वाला है, सिंपल सी बात है। तो ये क्या था सेक्शन 8। फटाफट से सेक्शन 8 कंपनी फिर से देख लेते हैं। सर सेक्शन 8 कंपनी कौन सी है? वो कंपनी जो कि प्रमोटिंग करेगी क्या क्या, कॉमर्स, आर्ट, साइंस या फिर रिलीजियस या फिर चैरिटी को प्रमोट करेगी, वो होगी सेक्शन 8 कंपनी। इसके अंदर डिविडेंड देना अलाउड नहीं है, और अपने नाम के आगे लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड नहीं लगाओगे तब भी चलेगा। सर इसके अंदर नाम के आगे नहीं लगाना और सेंट्रल गवर्नमेंट आपके लाइसेंस ले सकता है अगर आपने रूल तोड़ दिया। आपको कंपनी सेक्रेटरी नहीं रखना, मीटिंग आप 14 दिन में ही कर सकते हो, मिनिमम मैक्सिमम डायरेक्टर कोई भी नहीं होगा, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आपको रखने की कोई आवश्यकता नहीं है, और आपको दो ही मीटिंग साल के अंदर ऑर्गेनाइज करना है। ये था सेक्शन 8 कंपनी जो कि हम पीछे से पढ़ते आए हैं।